आईए, अब हम काँच के इस प्रिज्म में से सफेद प्रकाश कुजरने दें और देखें कि क्या होता है, तो फिर चलिए, तैयार हो जाएए सबसे पहले, गत्ते की एक मोटी शीत लीजिए, और इसके मध्य में एक छोटा सा छिद्र या फिर एक पतली सी छिर्री बनाईए पतली छिर्री पर सूर्य का प्रकाश पढ़ने देजिए, इससे सफेद प्रकाश का एक पतला किरण पुंच प्राप्त होता है अब काँच का एक प्रिज्म लीजे और जिर्री से होकर आने वाले प्रकाश को इसके एक फलक पढ़ा लिए प्रिज्म से बाहर निकलने वाला प्रकाश पास रखे परदे पर दिखाई देने लगेगे आप क्या देखते हैं? जी हाँ, वर्णो की एक आपका शक पढ़ देखे जब सूरे के श्वेद प्रकाश को प्रिज्म में से गुजारा गया तो ये प्रिज्म से निकल कर साथ रंगों में पढ़ गया और ये साथ रंग है बैंगमी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल श्वेद प्रकाश से प्राप्त होने वाले इन रंगों को क्रम से याद रखने के लिए परिवर्णी यानि विब्देयों शब्दिया किया गया है प्रकाश के इन अव्यवी रंगों के इस पाटन को इस पेक्ट्रम कहते हैं किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चाथ प्रकाश की विभिन वर्ण, आप्तित किरण के सावेक्ष अलग अलग कोवपन मोरते हैं लाल प्रकाश सबसे कब मोटा है और पहनी प्रकाश सबसे अधिक इसे लिए प्रतेग वर्ण की केरने अलग-अलग पत के अनुदिश निकलती है और इस पश्ट दिखाई देती है आपतित किरण के सापेक्ष रंगों के इस जुखाव को विचलन कों कहते हैं शुएद प्रकाश के उसके अव्यवी रंगों में यानि इस साथ रंगों में विभाजन को विक्षेपर यानि डिस्परशन कहते हैं इस विक्षेपर का क्या कारण है भिन में रंगों के प्रकाश की जाल मुक्त आकाश या लिर्वात में तो समान होती है लेकिन किसी अन्य अपवर्ती महत्यां जैसे की कांच या पानी आदी में भिन भिन होती है काँच में जामुनी या आस्मानी रंग की वेट चाल लाल रंग के प्रकाश की चाल से कम है और इसी कारण से काँच का अपवर्दनांग विपिन रंगों के प्रकाश के लिए अलग-अलग होता है काच का अपवर्दनांग बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए अधिक्ता और लाल रंग के प्रकाश के लिए सबसे कम होता है इसलिए बैंगनी रंग का विचलन सबसे अधिक और लाल रंग का विचलन सबसे कम होता है आईसेक न्यूटन ने सर्व प्रथम सूर्य के प्रगाश का स्पेक्ट्रुम प्राप्त करने के लिए काच के प्रिज्म का उप्योग किया उन्होंने जब एक दूसरे सर्व सम प्रिज्म को पहले प्रिज्म के सावेख्ष उल्दी स्थिती में रखा तो पहले प्रिज्म द्वारा प्राक्ति स्पेक्ट्रम के सभी रह में दूसरे प्रिज्म से होकर गुजरे और जब उसे दूसरे प्रिज्म में से एक बार फिर गुजारा तो श्वेज प्रकाश का किरण पुझ प्राप्थ हुआ तभी न्यूटन ने कहा कि सूरय का प्रकाश सात रंगों से मिलका बना है आकाश में बनने वाले इंद्रधनुष का कारण भी श्वेत प्रकाश के पानी की बूंदो द्वारा अब बतन ही है वशा के तुरंद बाद बायो मंडल में पानी की छोटी छोटी कई बूंदे होती है बातावरर में उपस्तित पानी की बूंदे छोटी छोटी प्रिज्म की भानी कारे करती है सूरय के आपते प्रकाश को ये बूंदे अपवर्दित तथा विक्षेपित करती है और फिर इने आंत्रिक परावर्थित करती है और फिर जल की बून से बाहर निकलते हुए प्रकाश को पुना अपवर्थित करती है प्रकाश के परिक्षेपन और आंत्रिक परावर्थन के करण विपिन ने रंगों की प्रकाश के लिने हमारे नेत्रों तक पहुँचती है उसके साथ रंग यानि पैंगनी, जामू, नीला, हरा, पीला, नारगी और लाल।